स्वागत है आपका, आइए आइए, वेलकम। फाइनली आप स्टॉक मार्केट में आ ही गए और आपने वीडियो खोला है कि how to use Zerodha to buy stocks, Kite app कैसे यूज करो। तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपका अकाउंट ऑलरेडी खुल चुका होगा। अगर नहीं खुला है तो बहुत सिंपल है, तीन सौ रुपए में अकाउंट खुल जाता है। आपको ज्यादा डॉक्यूमेंट्स भी नहीं चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए और आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए। ये तीन डॉक्यूमेंट्स और आपका अकाउंट खुल जाता है। Zerodha की वेबसाइट पे ना आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएंगी। बेसिकली किसी सोशल मीडिया अकाउंट खोलने जैसा है, बस आधार, पैन और बैंक स्टेटमेंट आपको एक्स्ट्रा डालना होता है। दो दिन में अकाउंट खुल जाता है। बस जब भी आप अकाउंट खोलोगे तो एक चीज का ध्यान रखना कि वहां ना दो ऑप्शन होते हैं, एक इक्विटी अकाउंट जो तीन सौ रुपए का है और दूसरा है एफ एंड ओ अकाउंट। मैं रिकमेंड करूंगा कि एफ एंड ओ अकाउंट मत खोलना। एफ एंड ओ अकाउंट क्या होता है, एफ एंड ओ क्या होता है, वो अगर आपको जानना है तो यहां मेरी पूरी प्लेलिस्ट है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस पे, इसको देख लेना। लेकिन मैं ये करना रिकमेंड नहीं करता हूं। और ना अगर आपके पास कई बार क्या होता है, स्टूडेंट अकाउंट खोल रहा है कोई, तो अगर आपने एफ एंड ओ ऑप्शन भी चुन लिया ना तो आपको इनकम प्रूफ ज्यादा देना पड़ता है, क्योंकि ये ज्यादा रिस्की है तो ज्यादा इनकम प्रूफ देना पड़ता है, इनकम टैक्स रिटर्न का प्रूफ भी देना पड़ता है। तो उसको हटा देना, आपकी अकाउंट ओपनिंग फीस भी कम हो जाएगी, पांच सौ से तीन सौ हो जाएगी, और आपको जो डॉक्यूमेंट्स जमा करने हैं वो भी कम हो जाएंगे। तो अगर नहीं खुला है अकाउंट तो इन बातों का ध्यान रख लेना। अकाउंट खोलने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और Zerodha की वेबसाइट में अकाउंट खोलने के इंस्ट्रक्शंस भी हैं। तो अब हम आज के मुद्दे पे आते हैं, Zerodha से आप stocks कैसे खरीद सकते हो। Zerodha ना एक इकोसिस्टम जैसा है, वो अपने पार्टनर ऐप्स के जरिए आपको अलग-अलग एसेट क्लास में इन्वेस्ट करने के ऑप्शंस देता है। जैसे stocks के लिए Kite हो गया, म्यूचुअल फंड्स के लिए कॉइन हो गया, आपको बॉन्ड्स में करना है तो गोल्डन पाई और विंट वेल्थ हो गया, उसके बाद फ्यूचर एंड ऑप्शन के लिए सेंसिबल भी है। तो ये बहुत बड़ा एक इकोसिस्टम है। जैसे हम इंटरनेट पे अलग-अलग वेबसाइट्स में जब हम जाते हैं तो हमको दिखता है गूगल साइन इन, तो गूगल बेसिकली एक लॉग इन लेयर जैसे एक्ट करता है। मेरे हिसाब से Zerodha भी काफी हद तक फाइनेंस में प्लेटफॉर्म जैसा बनता जा रहा है कि अगर आपके पास Zerodha अकाउंट है तो आप बहुत सारे पार्टनर ऐप्स भी यूज कर सकते हो और अपनी इन्वेस्टमेंट नीड्स को पूरी कर सकते हो। इसीलिए डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक है, Zerodha का अकाउंट खोल लीजिएगा अगर आपके पास नहीं है। तो अब हम जानते हैं कि stocks कैसे खरीदना है। मुझे पता है बहुत एक्साइटमेंट होती है ना, दस साल पहले जब मेरा पहला Demat Account खुला था तब खुलने में टाइम लगता था, दस पंद्रह दिन लग गए थे, ऑफलाइन पेपर वर्क था और मेरे ना दिन कट ही नहीं रहे थे कि वो आए, मेरा अकाउंट खुले, मैं लॉगिन करूं और शेयर खरीदूं।
फिर जब ऐसा हुआ ना, अकाउंट खुला तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया, बड़ा ही क्लटर सा। तब मेरा पहला ब्रोकिंग अकाउंट Zerodha नहीं था, तब Zerodha उतना पॉपुलर नहीं था, तो जो मेरा ब्रोकर था बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड सा इंटरफेस था, मुझे ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करना है, थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन था। आज हालांकि यूआई वगैरह काफ़ी आसान हो गया है, Zerodha मेरे ओपिनियन में सबसे आसान ब्रोकर्स में से एक है यूज़ करने को, लेकिन फिर भी पहली बार की नर्वसनेस, पहली बार का थोड़ा डर, वो एक्साइटमेंट, तो अगर मैंने सोचा मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझा दूं क्या करना है, कैसे करना है, तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहले जब आपने Zerodha ऐप डाउनलोड कर लिया है तो आपको जाना है वॉच लिस्ट में। तो हमने वॉच लिस्ट पे आए तो आपको जो शेयर पसंद आ रहा है उसका नाम टाइप करिए और आपको एक प्लस बॉक्स दिख रहा होगा, प्लस आइकन, उसको क्लिक कर दीजिए तो ये शेयर आपकी वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। कई बार एक शेयर के नाम आपको दो बार दिखेंगे अगर वो बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड है। कोई भी ट्रैक करिए, कोई भी ऐड करिए, आपके लिए कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। कुछ शेयर सिर्फ बीएसई में लिस्टेड होते हैं तो उस केस में आपको एक ही ऑप्शन दिखेगा, लेकिन किसी कोई भी वाला, कोई भी वर्जन आप ऐड करिए उससे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। ये खरीदना नहीं है, ये बस जैसे हम शॉपिंग कार्ट में ऐड टू कार्ट कर लेते हैं या ऐड टू बैग कर लेते हैं या फेवरेट लिस्ट बना लेते हैं, ये उस तरीके का है। ये वो stocks हैं क्योंकि मार्केट में ना पांच हजार stocks हैं, अब आप सारे तो ट्रैक नहीं कर सकते, तो ये वो stocks हैं जो आपको पसंद आ रहे हैं, जिन पे नजर आप रखना चाहोगे। तो सबसे पहले तो इस लिस्ट को मेंटेन करो। अब अच्छे stocks आप कैसे ढूंढोगे, तो हमारा टिकर किसके लिए है, फिनोलॉजी टिकर पे जाइए और वहां आप अपना स्टॉक एनालिसिस खुद कर सकते हो। कंपनी से रिलेटेड जो फंडामेंटल्स आपको चाहिए, जो डेटा चाहिए, वो टिकर बाय फिनोलॉजी पे अवेलेबल है। तो टिकर बाय फिनोलॉजी पे जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और वहां ना कई सारे stocks के रेडीमेड बास्केट्स भी हैं। ये रिकमेंडेशन नहीं है, आपको खुद रिसर्च करना है, लेकिन आपके लिए पहला कदम लाने की हेल्प कर देता है कि आपको पांच हजार कंपनियों में शुरू कहां से करूं, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। क्योंकि कुछ जो क्वांटिटेटिव बेसिस पे अच्छे stocks हैं उसका हमने एक ऑटोमेटेड बास्केट बना दिया है, तो आपकी लिस्ट थोड़ी शॉर्ट लिस्ट हो जाती है। तो टिकर पे जाइए, stocks एनालाइज करिए, जो stocks आपको पसंद आ रहे हैं उसको यहां आके आप वॉच लिस्ट पे ऐड करते रहिए। तो स्टेप वन, आपने अपनी अच्छे अच्छे शेयर्स की वॉच लिस्ट इकट्ठी कर ली। अब खरीदने के लिए पैसे भी तो होने चाहिए, तो पैसे आप अपने बैंक से ट्रांसफर करने के लिए आप ना स्क्रीन के बॉटम राइट पे देखिए, आपका जो आईडी है, Zerodha आईडी है, वो मेंशन्ड होगी, उसको क्लिक करिए तो आपको एक पेज खुलेगा जिसमें आपको फंड्स का ऑप्शन दिखेगा। तो वहां फंड्स पे जाके आप सबसे पहले तो ऐड करोगे आपको जितने पैसे भी ऐड करने हैं। तो वहां आप ऐड फंड्स पे क्लिक करो, अमाउंट डालो और यूपीआई, गूगल पे या फिर नेट बैंकिंग के जरिए आपके पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे। यहां ध्यान रखना, जब भी आप नेट बैंकिंग से पैसे ट्रांसफर करोगे तो नौ रुपये प्लस जीएसटी का चार्ज है, तो वो फ्री नहीं है। यूपीआई या गूगल पे ऐसे कोई भी आप ऐप यूज करोगे तो वो फ्री है, तो ये एक बार सोच लेना। बड़ा अमाउंट है तो यूपीआई में Limit होती है, लाख दो लाख से ऊपर नहीं हो सकता। आप बड़ा अमाउंट करना चाहते हो तो नेट बैंकिंग से करना, लाख दो लाख से छोटा अमाउंट है तो फिर आप यूपीआई ही प्रेफर करना। इसके बाद आपके पैसे ऐड हो गए ना, पैसे यूजुअली तुरंत ऐड हो जाते हैं, दस सेकंड में, पंद्रह सेकंड में, एक मिनट मैक्सिमम लगेगा, आपके पैसे ऐड हो जाएंगे और वो फंड सेक्शन में आपको दिखते रहेंगे।
उसके बाद जो वॉच लिस्ट में आपने stocks ऐड किए हुए हैं, जैसे मैंने यहाँ कुछ stocks ऐड किए हुए हैं, बाय द वे सिर्फ आपको समझाने के लिए, ये मेरी सही वाली वॉच लिस्ट नहीं है, तो इसको रिकमेंडेशन प्लीज मत मान लेना। और फिर बहुत सिंपल है, आपको स्टॉक को क्लिक करना है, आपको बाय दबाना है, क्वांटिटी डालना है और स्वाइप टू बाय और आ गया शेयर। लेकिन इतना सिंपल भी नहीं है। अभी जो मैंने प्रोसेस बताया ना वो है, अब आप ऑर्डर टाइप पे जाओ, वहां आपको दिख रहा है मार्केट ऑर्डर। तो अभी जो मैंने आपको बताया ना ये मार्केट ऑर्डर है कि बस बस क्वांटिटी डाली, स्वाइप टू बाय किया और शेयर आ गया। ये मार्केट ऑर्डर है। मार्केट ऑर्डर यानी कि मार्केट में जो भाव में शेयर मिल रहा है वो भाव पे खरीद ले, ज्यादा नेगोशिएट करने का नहीं, जो भाव पे है वो खरीद लो। मैं shares बहुत लॉन्ग टर्म के लिए लेता हूं, दस दस साल के लिए। तो अगर मैं कोई शेयर आज सौ रुपए में ले रहा हूं ये सोच के कि वो दस साल में हजार रुपए का हो जाएगा, तो मैं एक सौ एक में खरीदूं कि निन्यानवे में कि एक सौ पांच में, कोई खास फर्क नहीं पड़ता। जो लोग बहुत शॉर्ट टाइम के लिए लेते हैं कि यार सौ में लूंगा एक सौ दस में बेच दूंगा, तो उनको एक सौ एक में लेना भी भारी पड़ता है क्योंकि वो ले ही दस परसेंट गेन के लिए रहे हैं। तो वैसे में वो मार्केट ऑर्डर पे नहीं खरीद सकते, उनको तो एग्जैक्ट चाहिए कि मेरे को निन्यानवे रुपए पचास पैसे पे चाहिए। तो ऐसे में वो यूज कर सकते हैं। ऑर्डर टाइप में देखिए मार्केट के बाजू में है Limit, इसमें ना आप सेट कर दोगे प्राइस। तो जैसे ही मैंने Limit क्लिक किया ना, आप ऊपर देखो क्वांटिटी के बाजू में प्राइस वाला जो कॉलम है वो एक्टिवेट हो गया। यहां मैं प्राइस डाल दूंगा, ये वो प्राइस है कि इससे ऊपर मैं नहीं दूंगा इस शेयर के लिए। तो जब भी शेयर इस भाव पे आएगा या इसके नीचे आएगा तो ऑर्डर जाएगा, वरना ऑर्डर जाएगा ही नहीं। तो ये अगर आपके दिमाग में है कि इससे ऊपर में मुझे नहीं चाहिए तो आप Limit ऑर्डर लगाओगे। लेकिन ध्यान रखना ये सिर्फ एक दिन के लिए है। अगर आपको मान लो आप मार्केट बंद होता है साढ़े तीन बजे, आपको चार बजे याद है यार मुझे शेयर खरीदना था, आज भूल गया, अब कल खरीदना है, तो उसके लिए भी सोल्यूशन है। आप जा सकते हो ऊपर AMO दिख रहा होगा, इसका मतलब है After Market Order. मार्केट बंद हो गया तो आप कल के लिए आज से ही ऑर्डर डाल सकते हो AMO को यूज करके। लेकिन आपको चाहिए कि यार मेरे को ना आज कोई शेयर सौ रुपए में है, ये जब भी सत्तर रुपए में आए, सेवेंटी में, तब मुझे चाहिए। अब वो चाहे अगले महीने आए, चाहे दो महीने में आए, चाहे चार महीने भी आए, उसका भी सॉल्यूशन है। आपको बैक जाना पड़ेगा वापस वॉच लिस्ट में, आपको जो शेयर चाहिए उसको एक बार क्लिक करो और नीचे देखो आपको एक ऑप्शन दिख रहा है क्रिएट GTT। इसका मतलब है गुड टिल ट्रिगर्ड, यानी ये ऑर्डर तब तक गुड रहेगा, गुड मतलब एक्टिवेटेड रहेगा जब तक ये शेयर आपको मिल नहीं जाता अगले एक साल के अंदर। यानी आज अगर मैं बोलता हूं कि मुझे कोई सौ रुपए वाला शेयर साठ रुपए में या सत्तर रुपए में चाहिए, तो मैं क्रिएट GTT कर दूंगा और अगले एक साल में अगर ये शेयर कभी भी सत्तर रुपए में जाता है तो मुझे मिल जाएगा, नहीं मिलता एक साल के अंदर तो ये क्रिएट GTT लैप्स हो जाएगा। लेकिन साल भर तक मेरे को ट्रैक करने की जरूरत नहीं है कि यार कब वो शेयर आएगा, आया कि नहीं आया कि जब आएगा मुझे मिल जाएगा। तो ये एक बड़ा अच्छा फीचर लगता है मुझे।
अब हम वापस वो ऑर्डर वाले टैब पे जाते हैं। आप देखोगे आपको प्रोडक्ट में दो ऑप्शन दिखेंगे, इंट्राडे और लॉन्ग टर्म। तो इंट्राडे का मतलब है कि अगर आपने खरीदा इंट्राडे में तो आपने आज शेयर खरीदा और आप आज ही मार्केट बंद होने से पहले इसको बेचोगे, आप इसको अपने Demat Account में ट्रांसफर नहीं करोगे। ये आप रोज का जुआ जैसा कर रहे हो ऐसा मान लो। आज आपने इसलिए खरीदा कि आपको आज ही बेच के निकलना है, तो आप इंट्राडे ऑर्डर प्लेस करोगे। और ये शेयर की अगर आपको डिलीवरी चाहिए अपने Demat Account में, आप लॉन्ग टर्म के लिए खरीद रहे हो तो आप लॉन्ग टर्म पे करोगे। एक टिप दूं, प्लीज इंट्राडे मत करना यार, प्लीज लॉन्ग टर्म ही करना। मैंने जो अभी तक आपको बताया ना वो ज्यादातर इन्वेस्टमेंट के अराउंड था कि कैसे इन्वेस्टमेंट करना है Kite से, बस इंट्राडे वाला मैंने बताया। लेकिन अगर आपको और इन डेप्थ जाना है, आपको हर तरह के ऑर्डर प्लेस कैसे करने हैं, तो मेरी कलीग ने, मेरी दोस्त ने भी एक वीडियो बनाया हुआ है जहां उसने और डिटेल में समझाया है हर तरह के ऑर्डर्स कैसे प्लेस होते हैं। तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इधर कार्ड पे आपको मिल जाएगा। मैं जैसे इसमें से कोई भी सेटिंग को छेड़ता नहीं हूं, बढ़िया लॉन्ग टर्म ही रहता है मेरा, मार्केट ऑर्डर ही रहता है मेरा, मैं कभी Limit पे भी नहीं जाता, एक आध रुपए बचा के फर्क नहीं पड़ना है। जब मैं दस गुना होने के सपने देख रहा हूं वो शेयर के दस साल में, तो मैं बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करता हूं, इसको बिल्कुल ही सिंपल रखता हूं। अब आपने कोई शेयर खरीद लिया तो वो शेयर ना, चाहे आप लॉन्ग टर्म के लिए खरीदो चाहे आप इंट्राडे खरीदो, उस सेम दिन जिस दिन आपने वो शेयर खरीदा है उस दिन आपको वो दिखेगा पोर्टफोलियो सेक्शन में। जब आप पोर्टफोलियो सेक्शन में जाओगे ना तो आपको ऊपर दो ऑप्शंस दिखेंगे, होल्डिंग और पोजीशन। पोजीशन वो shares हैं जो या तो आपने आज खरीदे हैं लॉन्ग टर्म के लिए या आपने खरीदे ही थे इंट्राडे के लिए, उसकी लिस्ट आपको यहां दिखती रहेगी। उसके बाद अगले दिन, दो दिन बाद जब भी वो शेयर आपके Demat Account में आता है तो वो आपको होल्डिंग्स में दिखेगा। तो जब भी आपको ट्रैक करना है कि आपने क्या खरीदा है, आपने कितने का इन्वेस्टमेंट किया है, आप कितने प्रॉफिट या लॉस में हो, आपका टोटल इन्वेस्टमेंट क्या है, ये सारी डिटेल्स, कौन सा स्टॉक आपके किस क्वांटिटी में है, वो आपको दिखेगा ये पोर्टफोलियो सेक्शन में। अब पोर्टफोलियो सेक्शन में ना अपन समझते हैं कि जैसे यहां आपको शेयर दिख रहा है, अब इसको मैं आपको समझाता हूं कि इसका क्या मतलब है। आपको जो राइट साइड में सबसे ऊपर अगर रेड में माइनस में कोई फिगर दिख रहा है तो वो ये बता रहा है कि इस शेयर में आपको आज तक कितना लॉस या प्रॉफिट हुआ है। मतलब आपने कोई शेयर अगर सौ रुपए में खरीदा था और वो पिछले एक महीने में गिर गिर के 98 आ गया है, तो वो आपको दिखाएगा कि आपको इतना लॉस हो रहा है परसेंटेज में। उसके नीचे जो अमाउंट है वो ये दिखाएगा कि आपको ओवरऑल इस स्टॉक में कितना प्रॉफिट हो रहा है, आज का नहीं, आज क्या भाव है वो नहीं, ओवरऑल कितना प्रॉफिट हो रहा है। उसके नीचे आप आओगे तो आपको एलटीपी दिखेगा, यानी लास्ट ट्रेडेड प्राइस, यानी आज आखिरी उसका भाव क्या है, या तो लाइव प्राइस क्या है या मार्केट बंद हो गया है तो वो किस प्राइस पे बंद हुआ है। और उसके बाद ब्रैकेट में आपको दिखेगा कि आज उस शेयर में आपको कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ है। तो आज जो ब्रैकेट में प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है वो जरूरी नहीं है, ऊपर एग्रीगेट प्रॉफिट एंड लॉस कितना है आपको उस शेयर में जब से आपने खरीदा है वो ज्यादा जरूरी फिगर है। इसके बाद हम एक ऐसे सेक्शन में जा रहे हैं जिसमें नए इन्वेस्टर्स ना बड़े एक्साइटेड होते हैं, आईपीओ के लिए कैसे अप्लाई करना है। तो फिर से बॉटम राइट पे आपकी जो प्रोफाइल है आपको वहां जाना है और वहां आप देखोगे नीचे कंसोल एक लिखा हुआ है और साथ में आइकन बना हुआ है, उसमें आपको ऑप्शंस दिखेंगे पोर्टफोलियो के, ट्रेड बुक के, पी एंड एल के। ये पी एंड एल हर साल आपको टैक्स फाइलिंग के समय काम आएगा अगर आप टैक्स ब्रैकेट में आते हो तो। यहाँ से एक क्लिक में आपके सारे प्रॉफिट एंड लॉस की साल भर की समरी मिल जाएगी। तो आपके सीए का ये फेवरेट सेक्शन है और उसके नीचे आपका फेवरेट सेक्शन है आईपीओ का। तो यहाँ आप जाइए, जो भी आईपीओ उस समय ओपन है, आपको जिसमें भी अप्लाई करना है आप आईपीओ सेक्शन में जाके अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद ना मेरा फेवरेट सेक्शन है गिफ्ट stocks. तो मैं अपने दोस्तों को, रिलेटिव्स को कोई नॉन यूजफुल गिफ्ट देने के बजाय stocks गिफ्ट करना पसंद करता हूं। तो अगर आप भी अपने किसी आसपास वालों को गिफ्ट करना चाहते हो तो वो यहां से दे सकते हो। इसके बाद फैमिली ऑप्शन है, जहां आप ही, अगर आपको लगता है आप बढ़िया अच्छे एक्सपर्ट हो तो आप अपनी फैमिली के Zerodha अकाउंट को भी इसी टैब से मैनेज कर सकते हो। तो अभी ये मैंने आपको बताया सिर्फ stocks खरीदने का, वो भी लॉन्ग टर्म और इंट्राडे के लिए, तो ये बहुत डिटेल में नहीं है। लेकिन अगर आप म्यूचुअल फंड्स भी खरीदना चाहते हो तो म्यूचुअल फंड्स के लिए ना आपको एक और ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, कॉइन ऐप। तो यही अकाउंट चल जाएगा, अकाउंट फिर से नहीं खुलाना है आपका, यही Kite लॉगिन से कॉइन ऐप में भी लॉगिन हो जाएगा। वहां से आपको म्यूचुअल फंड, इसमें एक और फर्क ये है, कॉइन ऐप में भी आपको फंड्स अलग से ऐड करने पड़ेंगे, यहाँ के फंड वहां यूज नहीं होंगे। और अगर आपको चाहिए कि आपने कोई शेयर बेचा तो वो पैसा ना आपके अकाउंट में नहीं आता है, वो Zerodha में ही रह जाता है कुछ दिनों तक। फिर एक क्वार्टर के बाद रेगुलेशन ये है कि अगर आपको एक क्वार्टर तक वो पैसा यूज नहीं कर रहे तो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा। यानी आज कोई मैंने शेयर खरीद लिया, फिर उसको बेचा, तो तुरंत बैंक अकाउंट में मेरा पैसा नहीं आएगा, वो Zerodha के वॉलेट में ही रहेगा। तो उसको अगर आपको विड्रॉ करना है तो जहां ऐड फंड्स है उसके बाजू में ही विड्रॉ का भी ऑप्शन है, तो आप विड्रॉ कर सकते हो। म्यूचुअल फंड्स के लिए आप कॉइन ऐप यूज कर सकते हो। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के लिए भी जैसे हमने शेयर का नाम डाला उसी तरीके से आप वॉच लिस्ट में एस जी बी लिखना, आपको सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड मिल जाएगा और आप वो भी Zerodha से ही खरीद सकते हो Kite app से। कई सारे ई टी एफ्स भी, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स भी आप Zerodha Kite app से ही खरीद सकते हो। तो बहुत सारे एसेट क्लासेस इसी एक ऐप से आप खरीद सकते हो। मैं अब पता नहीं छः सात साल आठ साल से यूज़ कर रहा हूँ, मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। मैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं करता हूँ, मैं इंट्राडे तो बिल्कुल नहीं करता हूँ, शॉर्ट टर्म नहीं करता हूँ, तो मैं कभी-कभी खरीदता हूँ, कभी-कभी बेचता हूँ। तो ऐसे में मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, मैं खुद हमेशा इसे आराम से यूज़ करता रहा हूँ। तो आप अपना Zerodha अकाउंट अगर नहीं खुलवाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, खुलवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से आपकी मदद हुई होगी, आपकी थोड़ी सी नर्वसनेस कम हुई होगी। और शेयर खरीदने से पहले आपको ना ज़रूरत है कि क्या बेसिक्स का आपको ध्यान रखना है खरीदने से पहले, कैसे कंपनियां ढूंढनी है। तो फिनोलॉजी में ना आप फ्री अकाउंट अपना ओपन कर लीजिए, जिससे ना आपको दस कोर्सेज फ्री मिल जाएंगे फिनोलॉजी क्वेस्ट में, रेसिपी में आपको कुछ कैलकुलेटर्स मिल जाएंगे और फिनोलॉजी टिकर में आपके कुछ फीचर्स अनलॉक हो जाएंगे जहां आप stocks एनालाइज कर सकते हैं। तो फिनोलॉजी में एक फ्री फॉरएवर अकाउंट बना लीजिएगा और क्वेस्ट में इन्वेस्ट करने से पहले दस फ्री कोर्सेज का एक्सेस ले लीजिएगा, जिससे आप और ज़्यादा मेंटली प्रिपेयर हो सकें अपना पहला इन्वेस्टमेंट करने के लिए।
ऑल द बेस्ट. और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने पहला शेयर कौन सा लिया, या जब अगर आप पहले से भी ट्रेडिंग कर चुके हैं और आपका ये सेकेंड या थर्ड ट्रेडिंग अकाउंट है तो भी आपने पहला शेयर कौन सा लिया था मुझे जरूर बताइएगा। This is Pranjal Kamra signing off, bye bye and wishing you all the best.